Compiler Construction में Left Recursion पे बात हुई थी और Left Recursion पे लेकिन अंदर मियान में पिर आवाज नेटवर्क का इशुता तो पिर मैंने सुझा कि एक Screen Recursion आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ, Quick Review जो टापिक है Left Recursion और Left Factoring का वो अब लोगों के साथ शेयर कर दूँ तो इसके लिए प्रे रिक्विजिट्स आपकी यह हैं के Classification of Condex Free Grammar आपको पता हो Ambiguity and Purser U and you guys already know that we have already discussed these things, Ambiguity in detail, Purser के मैंने काफी सारे लिंक्स आप लोगों के साथ शेयर किये थे हैं तो Top Down Parsing, Bottom Up Parsing और Ambiguity के हमादे से हैं अब हम आते हैं क्योंकि यह Screen Recurring का Make Free Version यूज़ कर रहा हूँ तो मेरे खिर में 10 minutes की वीडियो हम बना सकते हैं तो यह Left Recursion पे हम बात करते हैं कि Left Recursion होता क्या है Basically Recursion you already know that कि एक procedure खुद को काल कर रहा हूँ अब Left Recursion क्यों मसला क्यों problematic है क्योंकि वो अगर खुद को काल कर रहा है तो वो infinite loop बन जाता है अब यहां पर एक example है यह वाला example आगर आप देखें S is replaced by S, A, S, B and C and D यहां पर आपके पास S जो है यह non-terminal है और A, B, C and D small fonts में अब यहां प्रोग्रेंस तो यह खुद को काल कर रहा है अब यह left side पे ही move करेंगा यह right side पे नहीं आएगा तो इस वजह से हम यह एक problematic situation है इसको हमने eliminate करना है एक program के हावारे से मैं आपको बता दूं कि यहां पे यह एक program है जो ABC एक method है प्रोसिजर है जो खुद को काल कर रहा है अब यहां पे this program will call ABC and see out no क्यूंकि वो खुद को ABC यह खुद को काल करेगा अगर यह खुद को काल कर रहा है then it means कि वो नीचे ABC पे और see out पे नहीं आएगा यह continuous loop बन जाएगा इससे left factoring left sorry left recursion तो left recursion में यह खुद को काल कर रहा है तो इसको हमने eliminate करना है formal description यह आप लोग खुद देख लें और इसके साथ we have already discussed कि यह infinite loop बन जाते हैं और इस यह जब infinite loop बन जाते हैं तो फिर हमारा लिए हमारे लिए problematic हैं अब यहां पे एक कुछ production rules देखें कि E is replaced by E plus T यह E आपका जो non-terminal है यह E यहां पे खुद को काल कर रहा है T आपके पास terminal है ठीक है तो terminal पे यह नहीं आएगा infinite loop बन जाएगा यह खुद को बार बार वो काल कर थरहेगा तो आपके पास जो आपका जो goal है specific goal है वो आप इससे जीव नहीं कर सकते हैं अब इसको हम eliminate किस तरह से करेंगे तो उसके लिए different optimization आप apply कर सकते हैं करते हैं बी जो non-terminal है sorry terminal है और इसके साथ एक extra एक new non-terminal आप add करते हैं इसको a prime आप बोल सकते हैं a dash बोल सकते हैं इसके साथ add करते हैं और फिर उसको दुबारा से आप call कर ले देओ तो मतलब यह कि elimination में हम यह करते हैं कि recursion तो हम finish हतम नहीं कर सकते हैं क्योंकि recursion की हमें जरुरत हैं अब वो recursion को हम पिर change करते हैं into right recursion जब right recursion में हम उसको convert करें तो वो जो problematic situation हाती है उसको पिर हम address कर लेते हैं तो आप यहां पर देखें इसको हमने यहां पर right recursion को change कर दिया यह transform कर दिया लेकिन यहां पर भी मैं यह बोलूँगा कि it depends कि आपकी जो production rules है उसमें आप कितने add करते हैं उसमें आप कितने complexity complexity अगर ज्यादा बढ़ती है उसमें ज्यादा ना टर्मीद आपके देखें तो definitely उसमें complexity बढ़ेगी तो it depends on you कि आप किस तरह से उसमें optimization apply करते हैं और आपका जो code है आपकी जो production rules है वो ज्यादा optimized हो तो इसको यहां पर देखें then again हम a prime को हम call करते हैं और eps मतलब epsilon से और यहां पर right recursion से हम उसको call कर लेते हैं finally हमारे पास rules क्या बन जाते हैं e is replied by t e prime और e prime को हम दुबारा से यहां पर call कर लेते हैं एक और example है इसको skip करते हैं एक और example है यहां पर मैंने यह तोड़ा सा अगर आप देखें कि इसमें double आपके पास left recursion आएगा और उस left recursion को पिर आपने eliminate करना है तो अब यहां पर देखें कि consider defining के यह आपके पास एक production rules की बना है आप replace करते हो a को यहां पर double अच्छा यह आप से पहले understand करने कि इसमें terminal और non-terminal कितने हैं इसमें terminal आपके पास non-terminal तो हैं capital A and capital B और non-terminal कितने हैं आपके पास हैं A, B, D and E यह चार आपके पास the terminals है तो यह देखें यहां पे भी left recursion है यहां पे भी left recursion है और यहां पे भी left recursion है तीन टाइप की left recursion है अब इसको अपने eliminate किस तार से करना है आप eliminate करते हैं उसको A को replace करते हैं small a and then a prime एक non-terminal से आप दोबारा से non-terminal को call करते हैं लेकिन जब आप non-terminal को call करते हैं और यहां पे terminal and that new non-terminal और भी left recursion है यहां पे यहां तक तो चलो ठीक है लेकिन यहां पे आप देखें इस section पे तो आपको नजर आएगा कि यहां पे again हमारे पास left recursion है अब इसको left recursion को आपने किस तरह से खतम करना है इसके लिए आप एक और void कर लेते हैं non-terminal add करते हैं तो वो आप b' आप add करते हैं आपने b' add कर लिया जब b' add कर लिया तो आप b' को again यहां पे call करते हैं और यह आपके पास solution आ जाते हैं तो यह आपके जो यहां पे left recursion का issue था वो आपने left recursion का issue था वो आपने left and right recursion में convert करके सिर्फ दो extra non-terminal add करके achieve कर लिया address कर लिया उसके उस problem को I hope इसमें कोई problem नहीं होगी अगर कोई problem है तो आप लोग मेरे साथ contact कर सकते हैं आप लोग discussion forum VLE के discussion forum पे भी question post कर सकते हैं कर दोटाँ प्योड़र अगर आप सकते हैं आप लोग आप